तो दोस्तों, बाटियाँ तो आप सभी ने बहुत बार बना करके खाई होगी, लेकिन मेरा दावा है कि ये masala bati आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बनाएंगे एकदम unique style masala bati जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना इतना ज़्यादा आसान है कि आप इसे कभी भी बना करके ट्राई कर सकते हैं। दो चम्मच तेल में बनने वाला यह बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ता है, तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बनाते हैं अपनी masala bati. तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में एक कप यहाँ पर पानी डाल देंगे। तो आप किसी भी कटोरी से एक कप या एक कटोरी पानी यहाँ पर ले सकते हैं। साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पर मैंने नमक ऐड करा है और एक छोटी चम्मच यहाँ पर तेल डाल दिया है। अब पानी में एक उबाल आने देंगे और जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाएगा वैसे ही हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर पानी उबलने लगा था तो गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे एक कप चावल का आटा। तो ये जो चावल का आटा मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो एक कप हमने पानी लिया था तो एक कप ही यहाँ पर हम आटा डाल देंगे। तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है पानी के साथ में आटे को और उसके बाद इसे हमें ढक करके करीब पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है। तो ये तब तक के लिए जो है ये थोड़ा सा ठंडा भी हो जाता है, उसके बाद हम इसे जो है अच्छे से गूँथ लेंगे। तो अभी इसे हम फ़िलहाल ढक के रख देते हैं ठंडा होने के लिए, तब तक के लिए हम आगे की तैयारियां यहाँ पर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें लेना है उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं। तो इसे आप चाहे तो ग्रेट करके ले सकते हैं या फिर हाथों से जो है मसल करके भी आलूओं को ले सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास पनीर था तो मैंने थोड़ा सा पनीर इसमें ग्रेट करके डाल दिया है। अगर आप पनीर नहीं डालना चाहते हैं तो बिना पनीर के भी इसे बना सकते हैं या फिर इसके जगह पर कोई सब्जी वगैरह आप एक्स्ट्रा यहाँ पर डाल सकते हैं। तो एक बारीक कटी हुई प्याज यहाँ पर ले लेंगे, साथ में खूब सारी हरी धनिया की पत्ती डाल देना है और दो बारीक कटी हुई यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ली है, इसे भी डाल देंगे। साथ में अमचूर का पाउडर आधी छोटी चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है, इसके जगह पर आप चाट मसाला पाउडर भी ले सकते हैं। थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देना है और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर डाल दिया है गरम मसाले का पाउडर। साथ में थोड़ा सा ही यहाँ पर काला नमक का पाउडर डाला है और दो से तीन चुटकी यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल दिया है अच्छा कलर के लिए। और खाने वाला जो नमक आता है वाइट नमक, उसे डाल देंगे स्वाद अनुसार। और जिंजर गार्लिक का पेस्ट आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहे तो कूट करके भी इन चीज़ों को डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें इसमें डाल दी गई है। आप इसके जगह पर अपने पसंद से कोई भी सब्ज़ी वगैरह भी डाल सकते हैं और कोई भी एक्स्ट्रा मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा आलू मसाला है वो बन करके तैयार हो गया है। तो इसे अभी हमें क्या करना है कि इसे हम साइड में रख देते हैं और आगे का देख लेते हैं। जो हमने आटे को यहाँ पर रखा हुआ था ढक करके, तो उसे चेक कर लेते हैं। तो आटा जो है यहाँ पर अभी हल्का सा गर्म है, तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और हल्का जब ये गर्म रहेगा तभी इसे हम हाथों से मसल मसल करके चिकना करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चावल का आटा है वो यहाँ पर हमने सारा निकाल लिया है।
और इसे एक बार अच्छे से हाथों से प्रेस करेंगे और जब ये हाथों पे थोड़ा सा ज़्यादा अगर चिपकने लगे तो आप थोड़ा थोड़ा करके पानी लगाते जाइए हाथों पे और इसे इस तरह से मसलते हुए गूँथ लीजिए। तो ये शुरू में थोड़ा सा चिपकेगा, उसके बाद ये नहीं चिपकेगा। अच्छे से जो है ये मसलते हुए इसे हमें चिकना कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी को बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना है, बस इसका एक सॉफ्ट डो जैसे हम रोटी वगैरह के लिए बनाते हैं, बस वैसे ही हमें यहाँ पर इसका एक सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आटा कुछ इस तरह से जो है नज़र आने लगेगा, एक डो के जैसा बन जाएगा तो हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे एक बार फिर से मसलते हुए चिकना कर लेंगे। तो तेल लगाने से ये आटा एकदम से सॉफ्ट हो जाता है और अच्छे से चिकनापन इसके अंदर आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा आटा है वो एकदम बढ़िया जो है इसका परफेक्ट डो बन करके तैयार हो गया है। तो इसे हमें क्या करना है, अब इसकी हमें छोटी छोटी लोइयाँ बना लेनी है। तो जितने भी बॉल बने उतने बॉल आप पहले यहाँ पर बना करके निकाल लीजिए। बॉल ना ही बहुत ज़्यादा बड़े बनाने हैं, ना ही बहुत ज़्यादा छोटे रखने हैं। आप अपने हिसाब से इसे छोटा बड़ा जो है रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा आलू का जो मसाला था उसका भी मैंने यहाँ पर बॉल बना लिया है और सारे आटों का भी यहाँ पर बना लिया है। तो अब क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर चावल का आटा डालेंगे और इसे पूड़ी के जैसा हमें बेल लेना है। आप चाहे तो इसे हाथों से भी जो है बड़ा कर सकते हैं, लेकिन अगर बेल लेंगे हल्के हाथों से तो ये बहुत ही परफेक्ट जो है बन जाएगा। तो चारों तरफ ये एक समान जो है बन करके तैयार हो जाता है। अब इसके अंदर हम अपना आलू मसाला रखेंगे और इसे जैसे हम बाटी बनाते हैं बस वैसे ही पैक कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये पैक हो जाता है। बस इसके अंदर सूखा आटा बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही लगाना है, वरना ये चिपकेगा नहीं। या फिर आप तेल लगा करके भी इसे बेल सकते हैं। तो इसे हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए हमें बाटी जैसा शेप दे देना है और इसे हमें इस तरह से जो है सारे बाटियों को बना लेना है। तो यहाँ पर मेरे थोड़े से बड़े-बड़े मैंने जो है बना लिए थे। आप थोड़े से यहाँ पर छोटे साइज़ के बनाइएगा जिससे ये अपने पैन में एकदम बराबर फिट बैठ जाएं। तो मेरे जो आ, मैंने जो बाटी बनाया था वो थोड़ा सा बड़ा यहाँ पर हो गया था। तो फिर भी यहाँ पर अब क्या करेंगे कि अप्पे पैन ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा तेल लगा करके सारी बाटियों को इसके अंदर हम डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो जितनी भी बाटियाँ बनी थी यहाँ पर टोटल आठ बाटी बनी थी। तो मैंने सारे ही बाटी को रख दिया है। अब थोड़ा थोड़ा इसे तेल लगाते जाएंगे ब्रश की मदद से और इसे अलट पलट करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे सेक लेना है। तो एकदम धीमे आंच पे इसे मत सेकिएगा क्योंकि ये अंदर से सारी चीज़ें पकी हुई हैं और ये जो चावल है वो उसे फिर क्रिस्पी होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो थोड़ा सा मीडियम रखते हुए और बीच बीच में गैस को तेज़ करते हुए आपको इसे जो है पका लेना है। बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बन जाता है दोस्तों और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो एक बार आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि बाटी तो आप सभी ने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन ये chawal ke Aate की बाटी आपने शायद ही पहले कभी बना करके खाया होगा। तो एक बार आप इस recipe को इस तरह से ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आपको मेरी ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए। तो लीजिए तैयार है हमारी unique style masala bati. तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.